आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है siddhant agnihotri, study glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हम बात करेंगे आज फिर से चाइना और ताइवान इशू की। देखिए, काफ़ी ज़्यादा हॉट टॉपिक होता जा रहा है ये। यहाँ पे जो Biden ने बोल दिया है, बहुत बड़ा स्टेटमेंट, बहुत बड़ा, दुनिया के सबसे पावरफुल देश ने, सबसे ताकतवर देश ने बोल दिया है कि बेटा अगर तुमने ताइवान पे हमला किया तो अमेरिका सबसे पहले वहां पे आएगा। ओके, टेलीग्राम पे आ जाएं, आपको pdf मिल जाएगी। तो अमेरिका जो है वो ताइवान को, ताइवान की सुरक्षा करेगा और ये हमारा कमिटमेंट है कि चीन से ताइवान की सुरक्षा की जाए। अब प्रेसिडेंट जो Biden ने थर्सडे को ये बोल दिया है और यही है कि भाई हम कोई भी अपनी पॉलिसी में चेंज नहीं कर रहे हैं। Yes, we have a commitment to do that. Biden ने कहा कि हमारा कमिटमेंट है, ये हमको करना ही है और हम हर हाल में ये करेंगे। देखिए, पिछले 40 साल में इस समय ताइवान और चाइना के रिलेशन सबसे खराब स्तर पे हैं, सबसे खराब स्तर पे। 100 से ज्यादा बार चाइना की एयरफोर्स ताइवान की डिफेंस टेरिटरी में जा चुकी है और ये शी जिनपिंग का साफ संदेश है कि भाई तुमको हमारे सामने झुकना होगा। china taiwan इशू पे मैंने बहुत सारे लेक्चर्स लिए, अभी दो हफ्ते पहले एक लेक्चर लिया था, पूरा मैंने बताया कि china taiwan की शुरुआत कहां से हुई थी। दोनों ही एक दूसरे को अपना मानते हैं, वन चाइना पॉलिसी। अरे हाँ तुम मेरे हो, तुम मेरे हो, कल आके ले जाएंगे, कल आके ले जाएंगे। ऐसा लगता है कि <laughs> मतलब रिलेशनशिप है नहीं कि शादी में क्या कल कर लेंगे, कल कर लेंगे, अगले महीने अगले महीने से टालते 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 शादी होती नहीं। तो वही यहाँ पे हिसाब किताब हो रहा है ताइवान चाइना का। ताइवान भी कहता है कि अरे ये चाइना और हम एक ही हैं, आज नहीं तो कल चाइना हमारे पास आ जाएगा। और चाइना भी बोलता है कि अरे ताइवान हम और एक ही हैं। अब देखिए, ताइवान को जो भी देश रिकॉग्नाइज करते हैं, चाइना को बड़ी मिर्ची लग जाती है। चाइना ने साफ बोला है, सबको वार्निंग दी है, स्पेशली अमेरिका को, कि भाई देखो इसके कंसीक्वेंस होंगे, अगर तुम ताइवान को सपोर्ट कर रहे हो तो फिर वो अपने ही उस पर करो, इस पे कंसीक्वेंस तो होंगे। दोस्तों, हमारा इंस्टा पेज है, हमने आ, सारी नई न्यूज़ यहाँ पे डालते हैं और हमारा शानदार बैंकिंग का कोर्स वीडियो ऑन डिमांड, आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। मैं भी इसमें current affairs की क्लासेस ले रहा हूँ। अब देखिए, अमेरिका में ऐसा होता है ना कि अमेरिका में आप ऐसे ही जाके किसी को अटैक नहीं कर सकते। अमेरिका में सबसे बड़ी बात यह है भाई, रूल ऑफ लॉ वहां पे चलता है। तो अमेरिका में सबसे पहले तो आपको एक कानून चाहिए, वो कानून के तहत ही आप जा सकते हैं और अटैक कर सकते हैं, ऐसे नहीं हो सकता। तो कांग्रेस में पहले तो एक कानून लाना पड़ेगा। लेकिन अगस्त में ही Biden एडमिनिस्ट्रेशन ने ऑफिशियली बोल दिया था कि हमारी जो पॉलिसी है ताइवान की तरफ वो चेंज नहीं हुई है।
हम ताइवान को तब भी डिफेंड करेंगे। और ऑस्ट्रेलिया और यूके और अमेरिका तीनों ही इंक्लूडिंग इंडिया, इंडिया भी सपोर्ट देता है। साई इंग वेन जब ये प्रेसिडेंट बनी तो भारत प्रेजेंट था, चाइना ने बहुत आपत्ति जताई। चाइना एकदम खौरिया जाता है कि भाई ये हमारा इंटरनल मैटर है, तुमको क्या पड़ी है। अच्छा, यही चाइना से पूछे कि तो पूरी दुनिया में तुमको क्या पड़ी है, उन सबका इंटरनल मैटर है। पूरे अफ्रीका में आप जाएंगे ना, केनिया और तंजानिया, यहाँ इथियोपिया, ऑस्ट्रेलिया, यहाँ सब चाइनीज इन्वेस्टमेंट है। स्टेशंस पे जो इन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया वहां पे सब चाइनीज बोर्ड्स लगे हुए हैं चाइनीज लैंग्वेज में। ये चीज है। तो चाइना ने काफी डिसप्लेजर एक्सप्रेस किया है कि भाई ऐसा तो होगा नहीं। और हाँ, अमेरिका का जो डिफेंस रिलेशनशिप एक्ट है ताइना, ताइवान के साथ, तो इसी के तहत अमेरिका ये कर सकता है और इस एक्ट में जो भी कमिटमेंट्स हैं दे विल अपहोल्ड। ये बात अच्छी है कि भाई अमेरिका जो है कुछ भी कहिए, अमेरिका लीडर तो है। आप ठीक है, आप पचास गालियां दे दे, मैं भी मानता हूं कि अमेरिका की पॉलिसी की वजह से ही पूरी दुनिया जो है वो सफर कर रही है, अमेरिका भरोसेमंद नहीं है, लेकिन कुछ चीजें हैं जो सराहनीय हैं, कम से कम इसमें तो है ही है, वरना तो ताइवान कब का चाइना, चाइना कब का ताइवान पे अटैक कर चुका होता और ये आइलैंड चला जाता, क्योंकि ताइवान का कोई सेल्फ डिफेंस नहीं है, ताइवान की बहुत बड़ी मिलिट्री नहीं है, एक दिन क्या मुश्किल से पाँच छह घंटे का काम है। हालांकि ताइवान ने अपनी मिलिट्री जो है वहां पे अब बॉर्डर्स पे तैनात कर दी है। बॉर्डर्स क्या मतलब, वो भी मिलिट्री एक्सरसाइज कर रही हैं, दिखा रहे हैं चाइना को कि भाई हम भी कम नहीं है, तुम हम पे हमला करोगे तो क्या हम तुमको छोड़ देंगे, ऐसे ही कुछ भी, तो ऐसे नहीं होगा। तो ये है। और चाइना ने बोला है कि भाई देखो, फॉरेन मिनिस्टर ने सीधा बोला है कि यहाँ पे कोई नो रूम फॉर कंसेशन, हम कोई कंसेशन नहीं देने वाले हैं। हमारे कोर इंटरेस्ट में सबसे पहला है ताइवान, सबसे पहली प्रायोरिटी है ताइवान। अब उसमें अगर कोई हस्तक्षेप करेगा तो वो भूल जाए, हमसे कोई कंसेशन की मांग ना करे। और अमेरिका से ये अर्ज किया है, रिक्वेस्ट की है कि आप गलत सिग्नल भेज रहे हैं ताइवान को, आपको लग रहा है कि ताइवान आजाद है, आप क्यों झूठा दिलासा दे रहे हो? इससे आप चाइना और अमेरिका के जो टाइज हैं, वैसे भी ट्रेड डेफिसिट, ट्रेड वॉर तो ऑलरेडी चाइना और अमेरिका में छिड़ा हुआ है, तो चाइना और अमेरिका के जो रिश्ते आप और खराब करोगे। समझ नहीं आ रहा है आपको, आप ये सब क्यों कर रहे हो? चाइना बोल रहा है आप इससे दूर ही रहो, जितना हो सके इससे दूर रहो। ताइवान, देखिए अब यहाँ पे एक्सपर्ट्स का क्या कहना है, ताइवान ने तो बोल दिया कि भाई देखो हम तो अपने आप को प्रोटेक्ट करेंगे ही करेंगे, और हम एक फर्म डिटर्मिनेशन, डिटर्मिनेशन दिखाने वाले हैं कि जेवियर चैंग जो स्पोक्स पर्सन है प्रेसिडेंशियल ऑफिस के, उन्होंने इस स्टेटमेंट में बोला है। और ताइवान बहुत खुश भी है कि भाई अच्छी बात है, चाइना जो है वो हमको सपोर्ट कर रहा है, सॉरी अमेरिका जो है वो हमको सपोर्ट कर रहा है, वेरी गुड।
बॉनी ग्लेसर ये ताइवान एक्सपर्ट हैं, जर्मन मार्शल फंड। तो ये बताते हैं कि देखिए Biden के जो रिमार्क हैं वो कंप्लीटली ट्रू नहीं है, मतलब ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है, Biden ने ऐसा ही बोल दिया होगा, लेकिन अगर ऐसा होता तो तुरंत वॉशिंगटन इनके सपोर्ट में आता कि हाँ ये हो सकता है misspoke, Biden might have misspoke, निकल गए कुछ वर्ड्स, लेकिन ऐसा कहा नहीं वॉशिंगटन ने। ये बता रहे हैं कि अनक्लियर सिग्नल्स हैं, समझ ही नहीं आ रहा है, लेकिन मेरे हिसाब से ये कोई भी सेंस नहीं बनाता। ये कंफ्यूज्ड यूएस पॉलिसी है, ये बताती हैं। फिलहाल Biden ने लोगों से बोला है कि भाई देखो बिल्कुल परेशान मत हो, क्योंकि हमारी मिलिट्री सबसे ज्यादा है। चाइना, रशिया और पूरी दुनिया जानती है कि हम दुनिया के सबसे पावरफुल मिलिट्री है, ये बात सही भी है। अब आपको चिंता करने की जरूरत इसलिए है क्योंकि अगर आप कोई भी इलीगल एक्टिविटीज या गलत एक्टिविटीज में एंगेज रहेंगे तो आप बहुत भारी गलती करोगे। हमको कोल्ड वॉर चाइना के साथ नहीं चाहिए, लेकिन मैं चाहता हूं कि चाइना ये समझे कि हम पीछे भी नहीं हटने वाले और ना ही हम अपने व्यूज चेंज करने वाले हैं। तो ये जो Biden के स्टेटमेंट आए हैं, और जैसा कि मैंने बताया कि ताइवान और चाइना के जो रिलेशन है वो सबसे खराब है इस समय, सबसे खराब। ताइवान के डिफेंस मिनिस्टर ची को चेंग ने इसी महीने बोला था कि चीन जो है 2025 तक फुल स्केल वॉर कर देगा ताइवान पे, ये बिल्कुल पक्की बात है, ये हम पे अटैक करेगा और उस समय चीजें बड़ी अलग होंगी। ताइवान सबसे ज्यादा सेंसिटिव और इंपॉर्टेंट इशू है अमेरिका के लिए भी। चाइना के जो यूनाइटेड नेशन एम्बेसडर है जैंग जुन, उन्होंने बोला था, उन्होंने कहा था रिपोर्टर्स को कि देखो भाई हम पीसफुल रीयूनिफिकेशन चाहते हैं, हम चाहते हैं कि हमको कोई भी वॉर नहीं करना पड़े और सब कुछ पीसफुली हो। ताइवान खुद ही आ जाए, बोले कि हमको आपके साथ जाना है। देखिए ताइवान एक डेमोक्रेसी है, अभी तो डेमोक्रेसी यही है, और चाइना एक कम्युनिस्ट नेशन है। वो हांगकांग में आपने देखा, आपने मतलब देखा आप, आप कई जगह कि चाइना किस तरीके से आसपास के आइलैंड्स को जबरदस्ती लॉ लाके या कुछ भी करके उनपे एक तरीके का अथॉरिटेरियन रिजीम जो है वो थोपना चाहता है कि जो हम चाहेंगे वही करना पड़ेगा। तो ताइवान तो बहुत टाइम से एक डेमोक्रेसी है, 1980 से वहां पे इलेक्शन हुआ और उसके बाद अब तो डेमोक्रेसी सब डेमोक्रेटिकली इलेक्ट होके आते हैं। तो ताइवान तो वैसे भी नहीं चाहेगा कि हम कभी चाइना के साथ जाएं, पीसफुली तो बिल्कुल ही भी नहीं, ये चीज है। तो वही चाइना ने बोला कि हम पीसफुल चाहते हैं, सब कुछ अच्छा से हो, अमन चैन से हो, लेकिन अगर अमेरिका इस तरीके की हरकत करेगा, अगर अमेरिका ऐसे डेंजरस एक्शंस लेगा, तब तो पीसफुल होगा नहीं। तो इसीलिए अमेरिका को इस समय ये सब चीजें रोक देनी चाहिए। ड्रैगिंग ताइवान इनटू वॉर एक बहुत बड़ा आइडिया, बहुत बेकार आइडिया है और बहुत गलत आइडिया है और ये किसी के इंटरेस्ट में नहीं है और अमेरिका को इससे कुछ भी नहीं मिलेगा। तो ये फिलहाल बड़ी खबर थी। कुछ बड़ा तो होने वाला है, मुझे लग रहा है कि एक दो सालों में ताइवान के ऊपर खतरा तो मंडराने लगा है। देखेंगे फिलहाल क्या होता है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing.